हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन की बात करें तो बहुत सारे वीडियोस आप लोगों को मिल जाएंगे, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, जरूर उनको कवर करना, स्टडी करना। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब करना है, फ्री STOCK MARKET CLASSES को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे अगर हम लोग बात करें सरकार, यस दोस्तों, सरकार एक के बाद एक नए धमाके यहाँ पे करते ही चले जा रहे हैं। अगर आप लोग यहाँ पे चीज़ों को देखोगे तो यहाँ पे लगभग तीन कंपनीज के बारे में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले। एंड संडे का वीडियो भी अगर आप लोगों ने देखा होगा, जो मैं बताता हूँ कि आने वाले नेक्स्ट पाँच दिन आप लोगों ने कौन कौन सी खबरों के ऊपर नज़र रखनी है, तो वहाँ पे भी मैंने एक बात बताई थी कि सरकार के ऊपर आप लोगों ने यहाँ पे फोकस रखना है, क्योंकि यहाँ पे कोई ना कोई एक अनाउंसमेंट आता ही रहता है। सो आज के दिन की बात करें तो दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त सरप्राइजिंग थिंग हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। जो प्रेजेंट जो सरकार यहाँ पे चल रही है, उन्होंने यहाँ पे container corporation of India, yes दोस्तों, कॉनकॉर की अगर बात करें तो यहाँ पे थर्टी परसेंट से ज़्यादा जो उनके यहाँ पे मतलब प्लानिंग चल रही है, शेयर्स को यहाँ पे वो बेचने वाली है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो इतना बड़ा माल यहाँ पे बेचने का प्लानिंग यहाँ पे चल रहा है। एंड ये कोई इससे पहले हम लोगों के रडार में था ही नहीं। इसके बाद भी जो दो कंपनीज हम लोग को देखने को मिले, सरकार ने अचानक हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, एंड इस ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें अभी तक कंफर्म नहीं है, टाइम लगेगा, बट रिपोर्ट्स के जरिए आने वाली चीज़ें आपको पता है कि 95% 96% सच्ची होती है। एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉनकॉर में आज के दिन भी हम लोग को ज़बरदस्त तेज़ी यहाँ पे देखने को मिली है। अगर मैं यहाँ पे इसी कंपनी की बात यहाँ पे करूँ तो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, आज के दिन कॉनकॉर में बहुत सारी BREAKING NEWS हम लोग को देखने को मिली। सबसे पहली अगर कोई BREAKING NEWS है तो आप देख सकते हैं, Concor to lease railway land for 35 years in 3500 crore deal. ये जो पहले का जो अमाउंट था वो लगभग साढ़े छः हज़ार करोड़ के आसपास था एंड फाइनली ये साढ़े तीन हज़ार करोड़ के आसपास ये डील फाइनलाइज होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। तो इसका फायदा भी कॉनकॉर को ही होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। मतलब इतने कम दाम में यहाँ पे सरकार एग्री हो जाएगी ये यहाँ पे लगा नहीं था, बट एक्चुअल में यहाँ पे ये सारी चीज़ें हो चुकी है। अगर कॉनकॉर से रिलेटेड अगर मैं बात करूँ तो इससे रिलेटेड मैं क्वार्टर फोर के नंबर से रिलेटेड वीडियो भी बना चुका था। नंबर बहुत ख़राब थे, 92% की गिरावट थी प्रॉफिट की अगर हम लोग बात करें, बट उसके बावजूद आप लोग देख सकते हैं स्टॉक में हम लोग को तेज़ी देखने को मिले, क्योंकि उसके बाद से ही हम लोगों को इस कंपनीज में बड़े-बड़े न्यूज़ देखने को मिल रहे हैं इस कंपनी से जुड़े हुए। पहले हम लोगों को, अ, फंड से रिलेटेड भी न्यूज़ यहाँ पे देखने को मिली, अभी जाके ये जो 3500 करोड़ की न्यूज़ है वो देखने को मिली। एंड उसके बाद जो सरप्राइजिंग वाली न्यूज़ थी कि 30% से ज़्यादा अप्रॉक्सीमेटली अगर देखा जाए तो 31% तक का स्टेक सरकार यहाँ पे कॉनकॉर को बेचकर यहाँ पे जुटाने वाली है। सो ये बहुत ही सरप्राइजिंग वाली न्यूज़ थी जो कि हम लोगों ने आज के दिन यहाँ पे देखी है। कॉनकॉर की बात करें सेवेंथ जून की तो तेरह साढ़े तेरह परसेंट के आसपास डिलीवरीज हम लोग को इस कंपनी में यहाँ पे होते हुए देखने को मिल रही है।
सो दोस्तों ये तो बहुत ही चौंकाने वाली न्यूज़ थी जो कि आज हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया कि सरकार 30% से ज़्यादा है, मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो कितने करोड़ों के शेयर्स यहाँ पे बेचने का प्लान यहाँ पे सरकार बना रही है। देन अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों और एक कंपनी जिसका नाम है central bank of India. Yes दोस्तों, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का भी नाम यहाँ पे सामने आ चुका है कि यहाँ पे सरकार डाइवेस्टमेंट का प्लान बना रही है, या फिर आप बोल सकते हो प्राइवेटाइजेशन, राइट। मतलब यही तो मैंने संडे के दिन बताया था कि सरकार की ओर फोकस रखना, ये डाइवेस्टमेंट की न्यूज़ यहाँ पे आने वाली है। एंड आज के दिन हम लोग को सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का भी नाम सामने आते हुए देखने को मिला। एंड स्टॉक आप देख सकते हो लगभग 8% तेज़ी पकड़ते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो ऑब्वियसली प्राइवेटाइज डाइवेस्टमेंट की अगर हम लोग बात करें तो बाजार इसको पॉजिटिवली लेगा, क्योंकि ये जो कंपनीज में अगर हम लोग अभी की स्थिति देखने को मिल रही है तो कोई यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के लायक ये स्टॉक देखने को ही नहीं मिलते, राइट। कोई यहाँ पे पीएसयू पब्लिक सेक्टर में ज़्यादा निवेश करना चाहते नहीं, एंड खास करके बैंक्स में तो बिल्कुल भी नहीं, राइट। क्योंकि हम लोगों ने देखा है जितने भी फ्रॉड्स हुए उसमें नंबर वन पे अगर कोई रहता है तो पब्लिक सेक्टर बैंक ही यूजुअली रहते हैं, राइट। क्योंकि गुड गवर्नेंस की कमियाँ हैं। बहुत ही ईजीली अगर हम लोग बात करें एक दो पर्सन से ही लोन सैंक्शन हो जाता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसके चलते हम लोग कह सकते हैं, आप देख सकते हैं जब से शुरुआत हुई है 76% ये बैंक हम लोग को डाउन देखने को मिल रही है। एंड सरकार यहाँ से एग्जिट भी हो सकती है, मतलब प्राइवेटाइजेशन की ओर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया भी यहाँ पे बढ़ सकती है। अगेन कहना चाहूँगा ये सारी चीज़ें हम लोग को रिपोर्ट्स के जरिए यहाँ पे देखने को मिल रही है, अभी तक कंफर्म नहीं है, बट स्टिल हम कह सकते हैं कि आपको पता है ये बाजार में न्यूज़ पहले आ जाती है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसी न्यूज़ का नतीजा है कि लगभग ये 8% हम लोग को तेज़ होते हुए देखने को मिला है। सो ये भी बहुत ही सरप्राइजिंगली बात थी कुछ ऐसी न्यूज़ की। तो 35-36% की डिलीवरीज हम लोग को इस स्टॉक में भी यहाँ पे होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें आखिरी अगर कोई कंपनी है तो वो है IOB, Indian Overseas Bank, and इसका भी दोस्तों नाम यहाँ पे सामने आ चुका है। प्लानिंग चल रही है, अगेन कह रहा हूँ यहाँ पे लिख के बताना चाहूँगा, रिपोर्ट्स के जरिए न्यूज़ सामने आ गई ड्यूरिंग द मार्केट कि इंडियन ओवरसीज बैंक का भी नाम सामने आ रहा है। यहाँ पे भी डाइवेस्टमेंट से रिलेटेड ये भी कंपनी अभी रडार पे है। आप देख सकते हो 12.5% की तेज़ी देखने को मिली है, राइट। सो ये चीज़ है दोस्तों जिसके ऊपर आप लोगों का नज़र रहना चाहिए। आप देख सकते हैं कितने इक्कीस रुपये का स्टॉक है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न मुझे नहीं लगता कि आपको बताने की ज़रूरत है कि पैटर्न कैसा रहेगा, बिल्कुल भी खास नहीं है, मतलब इन्वेस्टमेंट के तो लायक बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे ट्रेडर्स लोग आते हैं, पैसा कमाते हैं, चले जाते हैं, इन्वेस्टमेंट करने वाले सारे लोग यहाँ पे बर्बाद हो चुके हैं, राइट। अगर आप लोग यहाँ पे कैलकुलेट भी करोगे कितने टॉप लेवल से गिरावट है तो 80-90% आप ईजिली यहाँ पे कह सकते हैं। देखिए रफली भी अगर मैं देखता हूँ तो 87-90% तो आप लोग यूजुअली बोल ही सकते हो। सो, यही कहना चाहूँगा, ये न्यूज़ जो देखने को यहाँ पे मिली है बहुत ही सरप्राइजिंग न्यूज़ है कि इन कंपनी से भी सरकार अभी एग्जिट होने का यहाँ पे प्लान कर रही है। एंड इसके पहले भी सरकार ने लास्ट दिन की अगर मैं बात करूँ, आपको बताया था कि 10 कंपनी में यहाँ पे ओएफएस का प्लान यहाँ पे चल रहा है, उसमें से 3 में तो सिर्फ ओएफएस रहने वाले, Mazagon Dock, RVNL, IRFC, and बाकी साथ में ओएफएस भी रहेगा। एंड प्लस शायद से सरकार इतना ज़्यादा हिस्सा ओएफएस में बेचेगी कि अपना जो कंट्रोलिंग स्टेक है 51% उसके भी वो नीचे चले जाए, राइट। बहुत सारे कंपनीज थे, हुडको जैसी कंपनी, तो वो भी वीडियो आप लोगों को याद ज़रूर होगा। सो आप देख सकते हैं इंडियन ओवरसीज़ बैंक का भी नाम यहाँ पे सामने आ चुका है एंड इसके चलते यहाँ पे सेवेंथ जून की मैं बात करूँ 22% के आसपास डिलीवरीज हम लोग को देखने को मिल रही है। सो, जाते जाते यही कहना चाहूँगा, एक बार वो न्यूज़ में आप लोगों को गूगल भी करोगे तो आप लोगों को मिल जाएगा। ये देखिए नीति आयोग ने रिकमेंड किया है privatisation of a central bank, Indian Overseas Bank, ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है। देखिए Central Bank of India, Indian Overseas Bank में भी taken up for a privatisation. तो मैं अपने खुद के मन की बात नहीं बता रहा हूँ, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को यहाँ पे मतलब जो भी मार्केट में जो खबरें हम लोगों को चलते हुए देखने को मिल रही है वही सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बता रही है। देखिए सरकार यहाँ पे स्टेक सेल करके यहाँ पे एग्जिट हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली प्राइवेटाइज यहाँ पे हो जाएंगी। सो अभी आप लोग ये भी सोचोगे कि कितना परसेंट यहाँ पे वो हिस्सा बेच सकते हैं। ऑब्वियसली अभी तक ये न्यूज़ कंफर्म नहीं है, हम लोग को ये रिपोर्ट्स के जरिए न्यूज़ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं सेंट्रल बैंक ऑफ यहाँ से वो एग्जिट होने की बात करें, बट स्टिल रिपोर्ट्स के जरिए अगर हम लोग बातों को चेक करें तो आप देख सकते हो लगभग seven to fourteen percent on privatisation buzz की अगर हम लोग बात करें तो जंप किया है। तो अगर आप लोग ये जानना चाहते हो कि कितना परसेंट वो एग्जिट करना चाहते हो तो इतना समझ लीजिए, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ 51% से नीचे जाएंगे। सो अभी कितना है, फॉर एग्जांपल जितना भी रहेंगे, फॉर एग्जांपल 71% है, तो इतना आप लोग समझ लो कि यहाँ पे ये 51 के नीचे मतलब लगभग 21% से ज़्यादा ये बेचेंगे। सो जितना भी बैलेंस 51 के नीचे गया कि कंट्रोलिंग स्टेक गया, यहाँ पे कोई ऑफिशियली ऐसा बताया नहीं कि कितना बेचने वाले अभी तक, राइट। बट प्राइवेटाइज होगा मतलब क्या, जैसे मैंने कहा ना कि 51 के नीचे चले जाओ तो फिर वो प्राइवेटाइज यहाँ पे हो गया, राइट। तो ये चाहो तो आप लोग खुद भी यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हो। सो बस इतना ही कहना चाहूँगा, ये बहुत ही ज़्यादा हम लोगों को सरप्राइजिंग न्यूज़ भी देखने को मिले। सबसे खास अगर कोई सरप्राइजिंग न्यूज़ थी तो वो कंटेनर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड थी कि वहाँ पे भी सरकार 31% आप चाहो तो ऐसा भी बोल सकते हो 30.8% के आसपास है, इतना ज़्यादा स्टेक यहाँ पे बेच रही है। सो ये सरकार के बहुत बड़े कुछ फैसले से जिसके चलते हम लोगों को स्टॉक्स में तेज़ी आते हुए देखने को भी यहाँ पे मिली है। सो आई आशा करता हूँ आपको ये न्यूज़ पसंद आएगी तो जरूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।